नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। पैसे गिनते गिनते थक जाएंगे। 5 फरवरी को बसंत पंचमी, छह राशियां होंगी करोड़पति। दोस्तों, माघ के महीने के शुक्ल पक्ष की जो पंचमी तिथि होती है उसको बसंत पंचमी के रूप में मनाया जाता है और इस खास पर्व में विद्या और कला की देवी माँ सरस्वती की पूजा अर्चना की जाती है। माँ सरस्वती को समर्पित ये त्यौहार बसंत पंचमी इस बार 5 फरवरी को मनाया जा रहा है और बहुत ही जगह ऐसे भी है जहां पर बसंत पंचमी को लेकर बड़े ही धूमधाम के साथ मनाया जाता है। तो ये जो बसंत पंचमी का पर्व है, इस दिन बहुत ही शुभ संयोग भी बन रहे हैं और ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ बुद्धिवाणी के लिए ही है। इस दिन पूजा पाठ करने से, उपाय करने से बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो आपके जीवन में अच्छी होती हैं, मनोकामनाएं पूर्ण होती है। देखिए, इस दिन माँ सरस्वती की पूजा करने से आपको बुद्धि का आशीर्वाद मिलता है। इस बार इस बसंत पंचमी के दिन कई सारे दुर्लभ योग बन रहे हैं, जिसके कारण इस बसंत पंचमी का महत्व और भी बढ़ गया है। इस दिन माँ सरस्वती का प्रागट्य हुआ था, इसलिए इस दिन माँ सरस्वती की पूरे विधि विधान से पूजा पाठ करनी चाहिए। इस दिन मांगलिक कार्य जैसे कि विवाह होना, मुंडन संस्कार होना, कोई नई विद्या आरंभ करना, सीखना, नया काम शुरू करना, गृह प्रवेश करना, ऐसे कार्यों के लिए ये बहुत ही शुभ दिन माना जाता है, क्योंकि इस दिन अभुज मुहूर्त होता है। इस दिन रवि योग भी बन रहा है और अमृत सिद्ध योग भी बन रहा है। इस बार बसंत पंचमी का शुभ मुहूर्त पूजा पाठ करने का माँ सरस्वती का जो समय रहेगा वह सुबह सात बजकर सात मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर पैंतीस मिनट तक रहेगा। इस समय आप माँ सरस्वती की पूरे विधि विधान से पूजा पाठ कर सकते हैं। जो मनुष्य इस दिन शुभ मुहूर्त में पूजन करता है उसके जीवन में शुभता आने लगती है। इस दिन विशेष मंत्रों के जप से बुद्धि तीव्र होती है, वाणी में मधुरता आती है और प्रतिवर्ष माघ मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को बसंत पंचमी मनाई जाती है। कहा जाता है जब सृष्टि की रचना का कार्य भगवान श्री हरि विष्णु ने ब्रह्मा जी को दिया, तब सृष्टि निर्माण के बाद उदासी भरा वातावरण देखकर ब्रह्मा जी श्री हरि विष्णु जी के पास गए और सुझाव मांगा। तब विष्णु जी ने मार्गदर्शन करते हुए कहा कि अपने कमंडल से जल लेकर धरती पर छिड़का, तब एक चतुर्भुज सुंदरी उत्पन्न हुई जिसने जीवों को वाणी प्रदान किया। और यही देवी विद्या, बुद्धि और संगीत की देवी थी, जिनके आने से सारा वातावरण संगीतमय और सरस हो, हो उठा, इसलिए उन्हें सरस्वती देवी कहा गया।
दोस्तों, बसंत पंचमी के जो दिन आता है तो एक तो उनकी जयंती होती है, साथ ही साथ अभोज मुहूर्त कहलाता है। इस दिन आप किसी से बिना पूछे कोई भी नए कार्य, जैसे कि विद्या आरंभ करना, विवाह आदि, मुंडन आदि, कोई भी शुभ काम करना चाहते हैं, बच्चों के स्कूल में दाखिला करवाना चाहते हैं, इस दिन आप कोई भी नया काम कर सकते हैं, बच्चों का मुंडन वगैरह, गृह प्रवेश वगैरह, कोई भी कार्य कर सकते हैं। दोस्तों, इस बार जो ये आ रही है, यानी साल 2022 में माघ महीने की ये जो शुक्ल पक्षी पंचमी तिथि को जो ये पड़ती है, बसंत पंचमी के नाम से जानी जाती है। इस पंचमी तिथि को बसंत पंचमी कहते हैं, जो माघ महीने के शुक्ल पक्षी जो पंचमी तिथि होती है, बसंत पंचमी के नाम से जानी जाती है। इस दिन कई सारे दुर्लभ योग बन रहे हैं, शुभ योग बन रहे हैं। इन तमाम दुर्लभ शुभ संयोगों का कारण माता सरस्वती कुछ विशेष राशियों के ऊपर बेहद ही प्रसन्न हो चुकी हैं। माता सरस्वती की कृपा कुछ विशेष राशियों के ऊपर पड़ने वाली है और इन राशियों की किस्मत अब माता सरस्वती चमकाने वाली है। दोस्तों, इस बार अमृत सिद्ध योग और भी कई सारे, जैसे कि रवि योग का बनना, अमृत सिद्ध योग का बनना, कई सारे दुर्लभ योग के बनने से माता सरस्वती कुछ विशेष राशियों की किस्मत को अब बेहद ही चमकाने वाली है। इनके भाग्य को सातवें आसमान पर माता सरस्वती पहुंचाने वाली है। माता सरस्वती के साथ साथ माता लक्ष्मी जी की भी कृपा इन राशि वालों पर पड़ने वाली है। तो आखिर ये भाग्यशाली राशियां कौन सी हैं जिनके ऊपर इस बार की बसंत पंचमी के दिन माता सरस्वती कृपा बरसने वाली है और ये धन से मालामाल होने वाली हैं। तो आइए आज की इस वीडियो में इन्हीं राशियों के बारे में जानते हैं कि आखिर ये कौन सी भाग्यशाली राशियां हैं जो धन से मालामाल और करोड़पति बनने वाली हैं। तो आपसे अनुरोध है कि वीडियो को आप बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, बताना चाहेंगे कि सबसे पहली और खुशनसीब जो राशि है वो है यहाँ पर कन्या राशि। कन्या राशि के को बता दें कि अब आपकी किस्मत बहुत तेजी से चमकेगी। माता सरस्वती की विशेष कृपा दृष्टि पाँच फरवरी बसंत पंचमी के दिन आपके ऊपर बनी रहेगी। अगर कोई विद्या आरंभ करना चाहते हैं तो बहुत अच्छा समय रहेगा। विद्या यानी कि विद्यार्थियों के लिए बहुत अच्छा रहेगा, स्टूडेंट के लिए अच्छा रहेगा, खासकर बिजनेस व्यापार के लिए भी अच्छा रहेगा। नए बिजनेस व्यापार की शुरुआत करेंगे, नए बिजनेस व्यापार से आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाभ देखने को मिलेगा, कई सुनहरे मौके मिलेंगे और अच्छे मौके का लाभ भी आप उठा पाएंगे। माँ सरस्वती कृपा से अब आपको धन में दुगना धन लाभ देखने को मिलेगा। माता लक्ष्मी की भी खास कृपा दृष्टि रहेगी, क्योंकि इस दिन कई सारे दुर्लभ योग बन रहे हैं, तो माता सरस्वती और लक्ष्मी जी खास कृपा रहेगी। बिजनेस व्यापार में तेजी आएगी, नई जॉब लग सकती है, नई जॉब के लिए प्रयासरत है तो उसमें सफलता प्राप्त होगी, जीवन साथी का सपोर्ट मिलेगा और आमदनी के नए नए स्रोत आपके पास आएंगे। साथ ही रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा, लॉटरी सट्टा से लाभ होगा, इनकम आय में जबरदस्त वृद्धि देखने को मिलेगी और विशेष उपलब्धियां प्राप्त हो रही हैं, विशेष लोगों से मुलाकातें होंगी, घर परिवार का माहौल बहुत अच्छा रहेगा। अब अगली यानी जो दूसरी जो राशि आती है दोस्तों बता दें वो है यहाँ पर तुला राशि। तुला राशि के को अब आपकी किस्मत बहुत तेजी से चमकेगी। माँ सरस्वती की और माता लक्ष्मी की खास कृपा आपके ऊपर बनी रहेगी। अनेक जगहों से धन का लाभ होगा।
घर परिवार में सुख सुख से जीवन बीते, बिताएँगे और संतान प्राप्ति के रूप में बड़ी खुशखबरी प्राप्त होगी, संतान की चाहत पूरी होगी, संतान की मनोकामनाएँ पूरी होंगी। अनेक जगहों से धन का लाभ होगा, तमाम रुके हुए कार्यों को पूरा करेंगे, पेंडिंग कामों में आप यानी कि मेहनत करके पूरा करने का प्रयास करेंगे और घर में अविवाहित जातकों के नए रिश्ते आएँगे, नए रिश्तों की चर्चाएँ होंगी, शादी विवाह के लिए नए रिश्ते की चर्चाएँ होंगी, शुभ मंगल कार्य होंगे, धार्मिक कार्यक्रम हो सकते हैं, शुभ मंगल यानी कि जो जिनके विवाह तय हैं उनके विवाह बंधन में बनते नजर आएँगे। घर में बड़े भाई बहनों का सहयोग प्राप्त होगा और बता दें कि अनेक जगहों से धन का लाभ होगा, नौकरी में लाभ होगा। स्टूडेंट के लिए अच्छा रहेगा, पढ़ाई लिखाई पर फोकस बना हुआ है, प्रतियोगी परीक्षा में लाभ होगा। साथ ही स्वास्थ्य में सुधार देखने को मिलेगा। माँ सरस्वती कृपा से आपका स्वास्थ्य बेहतर से बेहतर लाभ होगा और इसमें कला के क्षेत्र से हैं, संगीत के क्षेत्र से हैं, डांसिंग के क्षेत्र से हैं, गायकी के क्षेत्र से हैं, तो ज़बरदस्त लाभ और मान सम्मान की प्राप्ति होगी। अब अगली यानी जो तीसरी यानी जो राशि आती है वो है यहाँ पर बता दें मकर राशि। मकर राशि कहते हैं अब आपकी किस्मत बहुत तेजी से चमकेगी, अनेक जगहों से धन का लाभ होगा। माँ सरस्वती और माता लक्ष्मी खास कृपा आपके ऊपर बनी रहेगी। पाँच फरवरी को बसंत पंचमी का महापर्व इस बार मनाया जा रहा है और ये दिन आपके लिए बहुत लाभकारी रहेगा। इसलिए कहा कि पैसे गिनते गिनते थक जाएँगे। पाँच फरवरी को बसंत पंचमी, ये छह राशियां होंगी करोड़पति। उन छह राशियों में से एक राशि मकर राशि आपकी भी है और इसमें बड़े अधिकारियों को सपोर्ट मिलेगा। उच्च अधिकारी आपके कार्यक्षेत्र में आपकी प्रशंसा करेंगे। अब अगली यानी जो चौथी जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के को अब आपकी किस्मत बहुत तेजी से चमकेगी, अनेक जगहों से धन का लाभ होगा, कुछ मुश्किल भरे कार्य पूरे होंगे, अनेक यानी कि लाभ के योग बनेंगे। मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा, नए कार्य क्षेत्र की शुरुआत कर सकते हैं, लॉटरी सट्टा से लाभ होगा, इनकम में वृद्धि होगी। धन से माला माल अब होने से आपको कोई नहीं रोक सकता। धन का बड़ा प्रोजेक्ट मिल सकता है, आकस्मिक रूप से धन का लाभ होगा, जमीन प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं, बेच सकते हैं। रियल एस्टेट कंस्ट्रक्शन में काम करते हैं तो लाभ होगा। आपकी आमदनी पहले से कहीं ज़्यादा बढ़ेगी और मुनाफा प्राप्त होगा। कुछ महत्वपूर्ण अवसर प्राप्त होंगे, जो कुछ भी समस्याएं थी, जो कुछ भी दिक्कतें थी वो दूर होंगी। यानी कहा जाए तो विशेष उपलब्धियां प्राप्त हो रही हैं, विशेष लाभ हो रहे हैं। अब अगली यानी जो पांचवी जो राशि आती है दोस्तों वो है यहाँ पर मिथुन राशि। मिथुन राशि को अब आपकी किस्मत तेजी से चमकेगी, अनेक जगहों से धन का लाभ होगा, कुछ महत्वपूर्ण अवसर प्राप्त होंगे, जो कुछ दिक्कतें थी माता सरस्वती कृपा से वो दूर होगी और शिक्षा के मामले में बेहतरीन प्रदर्शन करेंगे। बैंक से लोन वगैरह मंजूर हो सकते हैं। धन का मामला आपका निपटेगा और कोर्ट कचहरी के मामलों में लाभ होगा। अनेक जगहों से धन का लाभ होगा। धन की स्थिति पहले से कहीं ज़्यादा बेहतर होगी और बस आपको माता सरस्वती की पूजा आराधना करके उन्हें पीले पुष्प, पीले फल अर्पित करने हैं और विशेष पूजा आराधना करें तो विशेष लाभ होगा। अब अगली यानी जो यहाँ पर जो छठवीं जो राशि आती है वो है यहाँ पर सिंह राशि। सिंह राशि के को अब आपकी किस्मत बहुत तेजी से चमकेगी। माँ सरस्वती और माता लक्ष्मी की खास कृपा रहेगी। पाँच फरवरी को बसंत पंचमी के दिन अनेक प्रकार की योजनाओं की शुरुआत करेंगे। महत्वपूर्ण कोई डील फाइनल होगी। बिजनेस व्यापार में इस डील के फाइनल होने से आपकी आर्थिक स्थिति, आपके वित्तीय मामलों में सुधार होगा।
पहले से कहीं ज़्यादा आपकी इनकम में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी, दुगना धन लाभ हो सकता है। नौकरी में उच्च अधिकारियों को सपोर्ट मिलेगा और इसमें आप विदेश की यात्राएं करेंगे, विदेशी कंपनी से लाभ होगा। बड़े भाई बहनों का सहयोग प्राप्त होगा, माता पिता के सेहत में लाभ होगा। जीवन साथी से कंधे से कंधे मिलाकर आपको सहयोग प्राप्त होगा और संतान की कामयाबी, तरक्की से मन प्रसन्न, समाज में मान सम्मान, राजनीतिक क्षेत्र से लाभ होगा, अनेक जगहों से लाभ होगा और बड़े अधिकारियों से और सामाजिक क्षेत्र में आपकी मान प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। भाग्य आपका साथ में आसमान पर रहेगा, बंद किस्मत के ताले खुलेंगे। करोड़पति बनने के कई सुनहरे इन छह राशि वाले जातकों को मिलेगी। इनकी किस्मत अब माता सरस्वती और लक्ष्मी जी चमकाने वाली हैं। ये छह राशियां किस्मत की बलि रहेंगी और इन्हें बसंत पंचमी के दिन बहुत ही लाभ देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, इसलिए कमेंट में जरूर लिखेगा जय माँ सरस्वती। साथ ही वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। जय माँ सरस्वती।